हेलो दोस्तों, इस वीडियो में 2018 में पूछे गए प्रश्न हम लोग देखेंगे, जो RRB ग्रुप डी में पूछे गए हैं। तो ये सॉल्व पेपर है 2018 का। पहला प्रश्न है आपके सामने, डैश प्रोटीन संकुचित और शिथिल होता है जिसके कारण पेशियाँ गतिमान होती हैं। तो संकुचनशील जो प्रोटीन है वो संकुचित और शिथिल होता है जिसके कारण पेशियाँ गतिमान होती हैं। तो ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, पृथ्वी का द्रव्यमान डैश है। तो पृथ्वी का जो द्रव्यमान है उसको एम ई से डिनोट करते हैं। पृथ्वी का द्रव्यमान क्या होता है? Six into ten to the power twenty four K G. तो ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, कवक की कोशिका भित्ति डैश से बनी होती है। कवक की कोशिका भित्ति काइटिन से बनी होती है। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखेंगे, शुक्रवाहिका मूत्राशय से आने वाली ट्यूब के साथ जुड़कर एक सामान्य मार्ग का निर्माण करती है जिसे डैश कहते हैं। तो जिसे क्या कहते हैं? मूत्रमार्ग कहते हैं। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट आंसर है। एक समूह में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? बढ़ती है, घटती है, समान रहती है या फिर निर्धारित नहीं किया जा सकता है। तो एक समूह में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान रहती है। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर है। किसी भी समूह में परमाणु क्रमांक बढ़ने से संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, विस्थापन ज्ञात करने के लिए हमें प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक एक डैश बनाना होगा। तो विस्थापन ज्ञात करने के लिए हमें प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक एक सीधी रेखा सीधी रेखा बनानी होगी, क्योंकि किसी गतिशील वस्तु की प्रारंभिक एवं अंतिम स्थितियों के बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है वस्तु का विस्थापन कहलाती है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, फ्लोएम डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित में से अन्य सभी से मिलकर बना है। तो फ्लोएम जो है, फ्लोएम वाहिका के अतिरिक्त अन्य सभी से मिलकर बना है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू।
गति का पहला नियम डैश और समय के बीच संबंध प्रदान करता है। तो गति का पहला जो नियम है, वेग और समय के बीच संबंध प्रदान करता है। गति का पहला नियम क्या है? V बराबर u plus A T. V बराबर क्या है? वस्तु का अंतिम वेग। U क्या है? वस्तु का प्रारंभिक वेग। और a क्या है? त्वरण। और t समय अंतराल। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो आपका वन है करेक्ट आंसर हो जाएगा वेग। नेक्स्ट देखिएगा, आयनीकरण ऊर्जा की इकाई क्या है? तो आयनीकरण ऊर्जा की इकाई किलो जूल प्रति मोल है। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर है। आयनीकरण ऊर्जा तटस्थ अवस्था में विलगित गैसीय परमाणु से बाह्यतम इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालने के लिए आवश्यक ऊर्जा है और उसका मान सदैव धनात्मक होता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों और प्रकाश तरंगों के बारे में सही है? ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य होती हैं और प्रकाश तरंगें अनुप्रस्थ होती हैं। दोनों अनुदैर्ध्य तरंगें हैं, ध्वनि तरंगें अनुप्रस्थ होती हैं और प्रकाश तरंगें अनुदैर्ध्य होती हैं, या फिर दोनों तरंगें अनुप्रस्थ तरंगें हैं। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो राइट आंसर है। ध्वनि तरंगें अनु अनुदैर्ध्य होती हैं और प्रकाश तरंगें जो हैं अनुप्रस्थ होती हैं। ओम के नियम की सीमाएँ क्या हैं? पहला आपको दे रखा है यह गैसीय चालक पर लागू नहीं होता है। दूसरा दिया है यह जर्मेनियम और सिलिकॉन जैसे अर्धचालकों पर लागू नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक और दो, एक और दो दोनों पर, एक और दो दोनों क्या है आपका राइट है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिएगा, अंडप के निचले हिस्से के फूले भाग को डैश कहा जाता है। तो अंडप के निचले हिस्से के फूले भाग को अंडाशय कहा जाता है। वर्तिकाग्र व वर्तिका अंडप के ऊपरी भाग का निर्माण करते हैं। बीजांड की बात करें तो अंडाशय के भीतर सुरक्षित होते हैं। सभी जो संरचनाएँ हैं वो पादप के मादा जननांग बनाती हैं। तो ऑप्शन नंबर जो फोर है आपका करेक्ट आंसर है कि अंडप के निचले हिस्से के फूले भाग को अंडाशय कहा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक वाले तत्वों को कहाँ रखा जाता है? तो आधुनिक विन्यास, आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ और एक वाले जो तत्व हैं उनको समूह एक में रखा जाता है। ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट आंसर है। मान लीजिए किसी दिए गए परमाणु की परमाणु संख्या सत्रह है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? क्या होगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका? दो आठ और सात। ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, लिटमस विलयन एक बैगनी डाई है जिसे डैश से निकाला जाता है। तो लिटमस विलयन एक बैगनी डाई है जिसे लाइकेनो, लाइकेनो शैक या काई से निष्कर्षित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित का मिलान करें, यहाँ पे आपको मिलान करना है। डाल्टन क्या हो जाएगा? तत्व हेतु सर्वप्रथम चिन्हों का प्रयोग करने वाला, ए का तीसरा। Ten to the power minus ten metre क्या होगा? हाइड्रोजन का परमाणु। और कैल्शियम पोटेशियम का लैटिन नाम, ये सी का दूसरा। तो ऑप्शन नंबर जो आपका थ्री है करेक्ट हो जाएगा। ए का तीसरा, बी का पहला और सी का दूसरा।
डाल्टन ने तत्वों के प्रदर्शन के लिए सर्वप्रथम चिन्हों का प्रयोग किया था। और पोटेशियम का जो लैटिन नाम है वो कैलियम है, ध्यान रखेंगे कैलियम है, कैलियम, जिसे के से डिनोट करते हैं। यहाँ क्या आपको एक न्यूमेरिकल दे रखा है। एक आदमी 20 किलोग्राम का भार भूमि से 5 मीटर की ऊंचाई तक उठाता है, उसके द्वारा किया गया कार्य डैश है। तो गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध एच ऊंचाई तक वस्तु को उठाने में किया गया कार्य गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के बराबर होता है। तो डब्लू बराबर एम जी एच लगाएंगे। द्रव्यमान आपको कितना दे रखा है, एम बीस, ऊंचाई कितनी है पाँच, जी बराबर आपको कितना दे रखा है दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, बीस गुणे दस गुणे पाँच, गुणा कर देंगे कितना आएगा, बीस दाम में दो सौ पच्चीस, दो पच्चीस दस हो जाएगा ये आपका एक हज़ार जूल। ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखेंगे यूनिट का, ये आपका जो राइट।